सो हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं सभी लोग? उम्मीद करता हूं आप सभी लोग अच्छे होंगे, आपकी पढ़ाई अच्छे से चल रही होगी। तो गाइज लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने मेन वर्ब के बारे में पढ़ा। तो मेन वर्ब में से 75% मेन वर्ब्स ऐसी थी जिन्हें एक बार भी अगर ध्यान से पढ़ लिया तो काम खत्म, दोबारा देखने की जरूरत नहीं। 75% के बाद जो 25% बचा उस मेन वर्ब को हमने बहुत अच्छे से डिस्कस किया था। तीन मेजर क्वेश्चन थे वहां, तीन प्रमुख सवाल थे। पहला, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म या सेकंड फॉर्म। दूसरा, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ S E S I S लगाना है कि नहीं लगाना है। तीसरा, एस लगाना है, ई एस लगाना है या I S लगाना है। तीन मेजर क्वेश्चन थे हमारे सामने जो हमें मेन वर्ब में डिस्कस करने थे, जिसे हमने बहुत अच्छे से डिस्कस किया। और आप लोगों ने जिस तरीके से वहां पर जो फिल इन द ब्लैंक थे उसके अंदर आपने भरा, उससे मुझे काफ़ी एक पॉजिटिव एनर्जी भी मिली और एक विश्वास भी हो गया कि हाँ भाई अगला जो हमारा सेशन आएगा, यानी आज का जो सेशन है जिसमें हम लोग प्रैक्टिस को देखने वाले हैं कि भाई आप लोगों को सेम वैसे ही टेंस दिया जाएगा, उसका सब टेंस दिया जाएगा, उसके अकॉर्डिंग आपको वहां पर मेन वर्ब की फॉर्म फिल करनी है। उसके लिए मैंने पहले कह भी दिया था भाई 10-10 जो है मेन वर्ब वो लिखनी है। जिसने अभी तक नहीं लिखी है इरेगुलर वाली 10 मेन वर्ब्स, अभी जाकर के पहले पिछले लेक्चर पे लिख लो, और नहीं भी लिखो, मैं तो कह रहा हूँ मत लिखो, चलो छोड़ो। इससे पहले वाला जो लेक्चर है ना उस पर जाकर के जिस जिस बच्चे ने लिखी है वर्ब की तीनों फॉर्म्स, वो जाके पढ़ के ही आ जाओ, उससे भी आपको बहुत फायदा होगा। कभी भी आप मेन वर्ब लगाने में गलती नहीं करेंगे, मिस्टेक नहीं करेंगे। चलिए गाइस, तो आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ये एक हमारा जनरल डिस्कशन के लिए है, ये हम लोग लास्ट लेक्चर में डिस्कस कर चुके हैं। 75% पोर्शन ये रहा जिसके अंदर हमें कॉन्टिन्यूस टेंस कोई सा भी हो, हमेशा वर्ब की first form plus ING, perfect tense में हमेशा वर्ब की थर्ड फॉर्म। यहां पर क्या है हमारा वर्ब की सेकंड फॉर्म कब, जब सेंटेंस हमारा अफर्मेटिव हो। वर्ब की सेकंड फॉर्म कब, जब सेंटेंस हमारा नेगेटिव हो, इंटेरोगेटिव हो या फिर इंटेरोगेटिव नेगेटिव हो। ये हमारा पहला सवाल का जवाब। दूसरा सवाल क्या है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म या वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ S E S I S. तो सीधी सी बात है, S E S I S हम लोग दो कंडीशन में लगाएंगे। कब, डी कैटेगरी का हमारा सब्जेक्ट हो, उसके अलावा सेंटेंस हमारा कैसा हो, अफर्मेटिव हो। अगर ये दोनों कंडीशन एक साथ मिल गई तो हम लोग एस ई एस या I S लगाने में दिमाग लगाएंगे, और अगर दोनों या दोनों में से एक नहीं होगा तो हम लोग वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का इस्तेमाल करेंगे। अगला क्वेश्चन हमारा इसी से रिलेटेड आ जाता है, एस कहाँ लगाना है, ई एस कहाँ लगाना है, I S कहाँ लगाना है। तो सीधा सीधा शॉर्ट में बता रहा हूँ, डिटेल में देखना है लास्ट वीडियो में, अगर शॉर्ट में समझना है तो शॉर्ट में एक बार समझा रहा हूँ कि अगर वर्ब के अंत में एस एस है, सी एच है, एस एच है, ओ है, एक्स है, जेड है, तो ई एस लगा दो। उसी के साथ में कॉन्सोनेंट प्लस वाई है तो वाई को हटाओ और I S लगाओ। अगर वाउल प्लस वाई है तो एस लगाओ, काम खत्म। और बाकी की जितनी भी वर्ब्स बची एक्स, उन सब के साथ में एस लगाया और काम खत्म करना है, ठीक है। ये पहला क्वेश्चन का आंसर, ये दूसरे क्वेश्चन का आंसर, ये तीसरे क्वेश्चन का आंसर, तीनों क्वेश्चन का आंसर यहाँ पे आपके सामने है। इसे देख लीजिए, समझ लीजिए, पढ़ लीजिए, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है। फ्यूचर टेंस में दिमाग लगाने की जरूरत ही नहीं, सिंपल फ्यूचर टेंस का सेंटेंस है तो हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, बेसिक फॉर्म लग जाएगी और काम खत्म हो जाएगा। तो ज्यादा परेशान होने की आपको कहीं जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। और बाकी कॉन्टिन्यूअस, परफेक्ट और परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। नेक्स्ट हम बात करने वाले हैं, अब सीधा अपनी प्रैक्टिस देखेंगे। राम के अकॉर्डिंग सिंपल पास्ट टेंस में ईट की फॉर्म ऑफ वर्ब क्या बनेगी। इसमें गलती से ये मत लिख लेना कि वर्ब की सेकंड फॉर्म भरनी है, ये नहीं है। यहां पर आपको इस वर्ब के अकॉर्डिंग सीधा वर्ड भरना है, यानी कि यहां पर मेरा आंसर हो जाएगा एट। क्यों? क्योंकि मेरी वर्ब कैसे चलती है, ईट, एट, ईटन, इस तरीके से चलती है, ठीक है। तो साथ ही साथ गर्ल्स के साथ अगर हम देखें सिंपल प्रेजेंट टेंस में अगर हमें भरना है तो हम ड्रिंक को ड्रिंक ही भरेंगे। कोई जरा कमेंट करके मुझे बता सकता है क्या कि यहाँ पे सिंपल प्रेजेंट टेंस होने के बाद भी मैंने ड्रिंक्स क्यों नहीं करा, यहाँ पर एस क्यों नहीं लगाया? फटाफट से प्लीज करेक्शन करना अगर गलती कर रहा हूं तो कमेंट करके बताओ मुझे कि यहाँ पर एस क्यों नहीं लगा। चलिए, टीम के साथ सिंपल पास्ट टेंस में ड्राइव का ड्राइव, ड्रोव और ड्रिवन। फ्रेंड्स के साथ सिंपल फ्यूचर टेंस, वो आपकी फर्स्ट फॉर्म, टीच का टीच ही रह जाएगा, कोई टेंशन नहीं। नेक्स्ट आ गया टॉमी के साथ present simple tense, simple present tense में टॉमी के साथ में ब्रिंग का ब्रिंग्स हो जाएगा। नेक्स्ट वाटर के साथ सिंपल फ्यूचर टेंस, बाय का बाय रह जाएगा। टीचर्स के साथ प्रेजेंट सिंपल टेंस में राइट। चलिए, और अभी जो भी बच्चे प्रैक्टिस कर रहे हैं मेरे साथ, मेरे से साथ साथ या मेरे से पहले पहले आंसर लिख रहे हैं सारे, लाइव चैट में मत लिखना। आज का ये जो लेक्चर है लाइव लेक्चर नहीं है, मैं नहीं देखूंगा लाइव चैट में, किसी का भी आंसर नहीं देखूंगा। मैं क्लियर बोल रहा हूं, मैं लाइव चैट ओपन करके भी नहीं देखूंगा, मैं केवल और केवल उन्हीं बच्चों के आंसर देखूंगा जिनके कमेंट बॉक्स में होंगे। इसके सारे आंसर कमेंट बॉक्स में ही होने चाहिए, अलग से नहीं होने चाहिए, ठीक है। टीचर्स के साथ सिंपल प्रेजेंट टेंस राइट का राइट रह जाएगा। अभी भी अगर कोई लाइव चैट में है तो अभी भी मौका है, तुरंत प्रभाव से उधर चले जाओ कमेंट बॉक्स में। सर्वेंट के साथ सिंपल पास्ट टेंस रीड का स्पेलिंग सेम रहेगी, प्रोनाउंसिएशन रेड हो जाएगा। रीड रेड रेड बनता है तो सिंपल पास्ट टेंस में स्पेलिंग तो वही रह जाएगी, लेकिन प्रोनाउंसिएशन उसका उच्चारण जो है वो चेंज हो जाएगा, रीड का रेड हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। आई के साथ सिंपल पास्ट टेंस पे, पे की पास्ट फॉर्म होती है पेड। वी के साथ simple present tense sell, sell का रह जाएगा सेल, कोई चेंज नहीं। दे के साथ पास्ट सिंपल टेंस प्ले का हो जाएगा प्लेड।
वर्ब की सेकंड फॉर्म। She के साथ ट्राई का सिंपल फ्यूचर टेंस में ट्राई का ट्राई ही रह जाएगा, कोई चेंजेस नहीं होंगे। यू के साथ सिंपल प्रेजेंट टेंस में प्रे का प्रे रह जाएगा, इसमें भी कोई चेंज नहीं होगा। ही के साथ फ्यूचर सिंपल टेंस में क्राई का क्राई रह जाएगा, कोई चेंज नहीं होगा। इट के साथ सिंपल प्रेजेंट टेंस में मीट का मीट्स हो जाएगा। समवन के साथ पास्ट सिंपल टेंस में कुक का कुक्ड हो जाएगा। ठीक है, फटाफट से अपने आंसर मैच कर लीजिए। Paid, sell, played, try, pray, cry, meets, cooked. सही है क्या सबके आंसर? चलो गाइस चेक कर लिया क्या? चलिए नेक्स्ट पे बढ़ रहे हैं। नेक्स्ट हमारा आ गया यहाँ पर कॉन्टिन्यूस टेंस। अब कॉन्टिन्यूस टेंस में आप लोग पहले कर लो, मैं आपके बात करूंगा। आप लोग पहले करो, मैं आपके बात करूंगा और आपसे कम टाइम में करूंगा। फटाफट से चेक करते जाओ कौन कौन सा टेंस है, कौन सा सब टेंस है, कौन सी वर्ब है, और सामने सब्जेक्ट को ध्यान से जरूर देखना क्योंकि सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग ही आपको इसको करना पड़ेगा। ठीक है, तो थोड़ा ध्यान से करना, फटाफट से कर लो। चलिए थ्री टू वन, मैं कर रहा हूं। Eating, drinking, driving, teaching, bringing, buying, writing, reading. हो गया मेरा। मैंने आप लोगों को बोला कि भाई सब्जेक्ट देखना मत देखो, सब्जेक्ट कुछ भी हो कोई फर्क नहीं पड़ता। टेंस देखना मत देखो, कोई भी टेंस हो कोई फर्क नहीं पड़ता। केवल और केवल सब टेंस देखना है, कॉन्टिन्यूस टेंस। और कॉन्टिन्यूस टेंस हो चाहे परफेक्ट कॉन्टिन्यूस टेंस हो, हमेशा वर्ब की आईएनजी फॉर्म लगती है। वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी का इस्तेमाल किया जाता है। तो अगर इस तरीके से आप लोग करेंगे तो कॉन्टिन्यूस टेंस में हमें बिना सोचे समझे, बिना कोई दिमाग लगाए केवल आईएनजी फॉर्म लगानी है, आईएनजी फॉर्म को वहां फिल करना है। इसलिए आप लोगों से जल्दी मेरा हो गया क्योंकि मैं ना सब्जेक्ट देख रहा था ना टेंस देख रहा था, केवल और केवल कॉन्टिन्यूस टेंस देखा और मेरा काम कंप्लीट। चलिए वापस सेम आपके सामने है, क्या करेंगे इसके अंदर, सब्जेक्ट देखेंगे ध्यान से, फोकस करेंगे सब्जेक्ट पे कि नहीं करेंगे? टेंस देखोगे ध्यान से या नहीं देखोगे, या केवल सब टेंस देखोगे और काम खत्म करोगे? तो पे का क्या हो गया, पेइंग, सेल का सेलिंग, प्ले का प्लेइंग, ट्राई का ट्राइंग, प्रे का प्रेइंग, क्राई का क्राइंग, मीट का मीटिंग, कुक का कुकिंग। ठीक है, तो इस तरीके से हम लोग देखते हैं कि भैया हम इसे कर सकते हैं।
नेक्स्ट आ जाओ तुरंत प्रभाव से। बात कर रहे हैं परफेक्ट टेंस के बारे में। तो परफेक्ट टेंस के अंदर हमने क्या बात की थी कि यहां पर भी हमें ना सब्जेक्ट देखने की जरूरत है ना टेंस देखने की जरूरत है, हम हमेशा वर्ब की थर्ड फॉर्म का इस्तेमाल करेंगे। तो ईट की थर्ड फॉर्म क्या हो गई गाइस? ईट की थर्ड फॉर्म हो गई ईटन। ड्रिंक की drink, drank, drunk. Drive, drove, driven. Taught, teach, taught, taught. Bring, brought, brought, brought. Buy, bought, bought. इसमें कंफ्यूज मत होना, ब्रिंग का मतलब होता है लाना और बाय का मतलब होता है खरीदना, ठीक है। तो दोनों सुनने में बोलने में एक जैसे ही लगते हैं, लेकिन आर का डिफरेंस है, ठीक है। Bring, brought, brought, buy, bought, bought, write, wrote, written, read, read, read. Spelling same रहेगी, प्रोनाउंसिएशन चेंज हो जाएगा। प्रोनाउंसिएशन क्या हो जाएगा यहाँ हमारा? रेड हो जाएगा। फटाफट से चेक कर लीजिए, देख लीजिए। और आप लोगों में से जिसने इनमें से जो वर्ब पिछले लेक्चर के अंदर लिखी थी कमेंट बॉक्स के अंदर के सर मैंने उसकी पांचों फॉर्म्स लिखी थी, वो एक बार मेरे को कमेंट करके करके ज़रूर बताना, है ना, मुझे बहुत अच्छा लगेगा अगर आपने इनमें से कोई इस्तेमाल की थी तो, कि भाई देखो आपने पिछले लेक्चर में इस्तेमाल की और आज आपके काम आ गई, ठीक है। तो ज़रूर बताइएगा मुझे अगर आप में से किसी ने इसमें से कोई अगर लास्ट लेक्चर पे लिखी है। नेक्स्ट हम बात कर रहे हैं वापस वही वर्ब की थर्ड फॉर्म लिखेंगे, बिना ज़्यादा दिमाग लगाएंगे। Pay, paid, paid. Sell, sold, sold. Play, played, played. Try, tried, tried. Pray, prayed, prayed. Cry, cried, cried. Meet, met, met. Cook, cooked, cooked. ठीक है, इस तरीके से हम इसे लिख सकते हैं। चलिए फटाफट से चेक कीजिए आपका सही है कि गलत है, चेक कर लीजिए फटाफट से। चलिए गाइस तो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट हमारा क्या है यहाँ पर, पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस है। हम लोगों ने एक वाक्य कहा था कॉन्टिन्यूअस टेंस कोई सा भी हो, कॉन्टिन्यूअस टेंस कोई सा भी हो, हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी का इस्तेमाल वहां किया जाएगा। तो हमें सब्जेक्ट से मतलब नहीं, टेंस से मतलब नहीं, सब टेंस हमें मिल गया। वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में हमें क्या करना है, आईएनजी अकॉर्डिंग टू रूल लगाना है। ईट का बना ईटिंग, ड्रिंक का बना ड्रिंकिंग, ड्राइव का बना ड्राइविंग, टीच का बना टीचिंग, ब्रिंग का बना ब्रिंगिंग, बाय का बना बाइंग, राइट का बना राइटिंग, रीड का बना रीडिंग, ठीक है। इस तरीके से हम सामान्यतः आईएनजी लगा करके इन्हें कंप्लीट कर सकते हैं। चेक कर लेना भाई, हालांकि चेक करने की जरूरत नहीं है, केवल दो को ध्यान से देख लेना, ड्राइव और राइट को लास्ट में ई होने की वजह से दोनों के दोनों वॉल्स हम साथ में नहीं लिखेंगे। अगर वाउल होता है तो उस वाउल को हटा करके और आईएनजी लगाया जाता है, तो यहाँ पर हम वाउल का यूज नहीं कर रहे हैं। चलिए नेक्स्ट, पे का पेइंग बन गया, सेल का सेलिंग बन गया, प्ले का प्लेइंग बन गया, ट्राई का ट्राइंग बन गया, प्रे का प्रेइंग बन गया, क्राई का क्राइंग बन गया, मीट का मीटिंग बन गया, कुक का कुकिंग बन गया, ठीक है। इस तरीके से हम लोग बहुत आसानी से इसे कर सकते हैं। होमवर्क वापस वही बात आएगी, सारे के सारे कमेंट बॉक्स में आपको आंसर लिखने हैं। नंबर वन, ना तो आप चीट कर सकते हैं, ना ही आप चार्ट्स को देख सकते हैं। आपके आंसर गलत होंगे तो मुझे चलेगा, आप इनकरेक्ट आंसर लिखिए, मैं उसमें बहुत खुश हूं। गलत आंसर लिखिए, मैं उसमें बहुत खुश हूं, मुझे कोई परेशानी नहीं, कोई दिक्कत नहीं, और मुझे उस बात का कोई दुख नहीं अगर आप में से कोई गलती भी करता है तो, ठीक है। लेकिन चीटिंग नहीं करना है और चार्ट्स में नहीं देखना है, ठीक है, ताकि हमें एग्जैक्ट पता चले आज हम किस कंडीशन पे खड़े हैं, ठीक है। करेक्ट आंसर जो है वो अगले लेक्चर में हम लोग डिस्कस करेंगे फॉर डेफिनेटली। तो चलिए फटाफट से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और कमेंट बॉक्स में मुझे सारे आंसर्स दे दीजिए इसके। चलिए गाइस नेक्स्ट पेज पे जा रहा हूं गाइस, ठीक है। ये एक मिक्स एक्सरसाइज है जिसे आपको करना है, कमेंट बॉक्स के अंदर इसे कंप्लीट करके दिखाना है। तो आई होप आज का लेक्चर थोड़ा शॉर्ट लेक्चर है, क्योंकि हमारे पास कॉन्टिन्यूस टेंस में ज़्यादा कुछ था नहीं, परफेक्ट टेंस में ज़्यादा कुछ था नहीं करने के लिए, बहुत ज़्यादा एक्सपेरिमेंट्स हमारे पास थे नहीं कि भाई हम 75% डेटा जो है वो तो फिक्स है, उसमें तो ज़्यादा दिमाग लगा ही नहीं सकते। केवल 25% डेटा ऐसा था जिसको हम लोग सोच समझ करके लिख सकते हैं। तो आप सोचिए कितना आसान है English. आप लोगों को लगता है English बहुत मुश्किल है, बहुत दिक्कत आती है, बहुत समस्या आती है। सच बताओ यार, जहाँ पर 75% चीज़ इतनी आसान हो और केवल 25% चीज़ पढ़नी हो, क्या वो सब्जेक्ट कभी टफ हो सकता है क्या? बस ये है कि हम पेज खोल के नहीं देखना चाहते, इसलिए हमें टफ लग रहा है। बाकी वास्तविकता में देखा जाए कुछ भी टफ नहीं है, बहुत ईजी टॉपिक है, ठीक है guys. Thank you very much, I will see you soon in my next lecture. Till that take care of yourself, bye bye. अगले लेक्चर में मैं इसके आंसर तो लाऊंगा ही लाऊंगा, साथ ही साथ सेंटेंस स्ट्रक्चर किस तरीके से हमारे इन सारे रूल्स को मैनिपुलेट करता है, प्रभावित करता है, टाइप्स ऑफ सेंटेंस कैसे प्रभावित करते हैं हमारे helping verb, main verb, W H words, इन सबको, इसके बारे में हम अपने नेक्स्ट लेक्चर के अंदर बात करेंगे और डेफिनेटली उसके बाद उस पर भी एक्सरसाइज आएगी। Thank you very much, I will see you soon in my next lecture. Till that take care of yourself, bye bye, I will see you soon.